इस भारत के लांचिंग के उपलक्ष में मैं सबसे पहले बहुत बहुत शुबकामना और शुबच्छाय देता हूँ और निश्ची तुरुप से इस उपक्रम ये शश्वी होगा ऐसा विश्वास भी वेक्ता करता हूँ मैं अपने देश में इन सब पॉलिसी का जनमद आता भी हूँ तो मुझे पता है कि इसमें अड़्चाने क्या और समस्या क्या है मैंने अभी बताया कि मेरे पास टीवीएस और बजाज है हीरो ये तीन ऐसे मैनुफेक्चर रहे देश में कि उनका पचास टके प्रोड़क्शन वो एक्सपोर्ट करते हैं यहने हमारे देश में एक्सपोर्ट का मारकेट जितना देश का उतना बहर का है और सबसे इंपोर्टन चीज यह ही कि उनकी स्कूटर जो है इस बाई के बड़ी महंगी है और इसलिए इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने दो स्टडी किया था अभी दो चार दिन पहले ही टीवीज के मालिक जो थे वेनु स्रीनिवासर मेरे आये थे और सर्वे में ये मालूम हुआ कि एक स्कूटर आत्मी कितने किलोमेटर चलाता है तो उसका जो एवरेज आया है बैजाज ने कहा है कि 26 किलोमेटर एक दिन में चलाता है और टीवीज न कि अभी बोल रहे एक सोलर से इसकी जुरूत ही नहीं एक ही बैटरी चार्ज करके अगर 70 किलोम्टर होगा तो कॉस्टिंग कम होगा और इसका मार्केट जो है आजकल लोग जो नाकपूर, पुना, मुंबई यह थोड़ा ब्रैंडेड के तरफ है क्योंकि पेंग कैपेसिट जादा है और जैसे काटोल है, नरखेड है, जलाल खेडा है, इस टैप के जो छोटे-छोटे गाव है, वहाँ सफाई कामगार, प्यून, छोटे आदमी भी, सैकल के बज़ा इसको चला सकता है, बच्चे स्कॉलेज में जाने के इसको उप्योग कर सकते हैं, और इसलिए जो मिनिमम मोटर की कैपेसिटी है, उसको जब मैंने यह कानून बनाया था, उसको मैंने आर्टियो से बाहर कर दी है, प्रेस्टिशन की ज़ुरुत महीं है, तो मुझे आप से एक ही कहना है, यह मार्केटिंग रूरल, अग्रिकल्चर और छोटे गाव में जादा हो, दूसरी कॉस्ट में क्वालिटी के साथ कॉंपरमाइज नहीं करती हुए, आप उसको कॉस्ट कम करिये, और और कॉस्ट आपकी वैसे भी रिजनेबल है, और दूसरी बाद आपको थोड़ा सा मार्जिन जादा लेकर, आपके डिलर की फाइनांसिंग कंपनी निकाल कर, अगर इसको क पाइनांसिंग कंपनी भी होती है, तो यह इसके लिए कोई अगर जॉइंट वेंचर पार्टनर मिलता है, और वो उससे अब चेक ले लेंगे, वो सर्विस करता है, तो सैलरी डिडेक्शन उसको दे देगा, बैंक के अकॉंट से ट्राइपरटी, एगरिमेंट करके, तो छो कुषिये की विधर्ब में पहली बार आपने ये कोशिश की, और मैं आपको शुब कामना देता हूं, अभी तक जब से मैंने ही स्कूटर यारी बाइक का, जब काम शुरू किया है, धाईसों लोगों ने शुरू किया है, अरे, धाईसों लोग आप मैनिफेक्टरिंग में इसमें करनाटक में बैंगलोर में बहुत अच्छे-च्छे डिजाइन्स और काफी रिसर्च हुआ है, अभी तो मैं हड्रोजन की गाड़ी पे दिल्ली मेरे पास है, तो पानी से हड्रोजन निकाल कर गाड़ी चलेगी, फिर मैं अभी कल ही मैंने टोयटो की लांच के, वो उसके केंबरी मॉडेल था, जिसमें 60% पेट्रोल और 40% वही बिजली तेयर करेका जो बात आप बता रहे थे, पर मैं किसान हो, और मेरे सपने का मॉडल ये है, जो अभी अगले मैंने आ रहा है, इसके लिए मैं दंडा लेके बैठा हूँ सब के पीछे है, वो ये है कि हमार तो टोयाटो के मॉडल सार है, कि साथ रुपे लिटर का इथेनॉल भरने के बाद 40 टक्के वही बिजली तयार करेगा, यानि आपके गाड़ी में 30 रुपे लिटर पेट्रोल की कॉस्स से आपको अवरेज मिलेगा, एक दम बचत होगी, और प्रदूशन से मुक्ति मिलेगी तो टोयाटो, हुंडाई, मर्सिडीज, ब्यम डवल्यू और बाद में सभी टाटा से लेकर सब लोगों की गाड़ी अगले महने से आ रही है, और बजाज ने और टीवीस ने, और हीरो ने इथेनॉल की लगाई है, आज ही मेरी बाद इथेनॉल की बाइक नाकपुर में ला यह यह वावाई कुरुप से सस्ता भी है अब प्रदुशन्ट से मुक्त भी है, तो मुझे लगता है कि इलेक्ट्रिक, एत्यनॉल, मिथयनॉल, बायो डीजल, बायो सीनजी, बायो एलेनजी और हैड्रोजन, और हैड्रोजन में में तीन प्रकारे, ग्रीन है पानी से निकल करने के लिए रूट आप सोलर लगाओ और वो पानी जो है गंदा पानी उसी से हम ग्रीन हड्रोजन तैयर करेंगे और नाकपूर कारपुरिशन की ट्रक बसेस और कार यह सब उसी पर चलाएंगे अभी उनको कहके आया कि आप यह प्रोजेक्ट दो अभी दिल्ली में तो मेरे है कि मिराई करके गाड़ी है वो ट्वैटो की है मिराई का जापानी में अर्थ होता है भविष्या और यही भविष्या है तो आगे चलकर यह भी गाड़ी को ग्रीन हड्रोजन पर करना होगा इसके बाट्रक बसेस ट्रैक्टर हवाई जहाज रेलवे और फैक्ट्री भी को बात लगते कि मैं 2004 से यह कह रहा हूं और आउट आप बॉक्स कोई भी बात लोगों को समझाने में समय जाता है क्योंकि वो जल्दी मानते नहीं है जितनी बाते कहता था उतनी सब प्रूव होगी अब साभवाई कृप से और ट्रांस्पोर्ट मंत्री मैं हूं और मेरा एक स और अगर ये 16 लाग करोड में से 5 लाग 10 लाग करोड अगर गाव के गरीब किसानों के पास जाएंगे तो गाव के लड़कों को रूजगार मिलेगा और इसलिए बड़े प्रमनप में बोलता हूं कि अन्ना दाता नहीं उर्जा दाता बनो ताकि गाव में उर्जा त्यार हो जाएगी तो कोई किसान नाकपुर मुंबई कलकता नोकरी मांगने कलने आएगा और अभी दिन दूर नहीं है कि अपने खेती में कुआ होगा उपर में रूप्टॉप सोलर होगा वही से इलेक्ट्राइजर एक करो मैंने अभी एक यहां बिल्डिंग में जो हंड़र परसेंट बायो इथिनॉल पर चलने वाला देश का पहला जेनरेटर है क्योंकि डिजल का वाव एक्षो दस रुपे और इथिनॉल का वाव साट रुपे तो साभवाई कृप से बचता और मैं कंस्ट्रक्शन एक्विप्मेंट वालों के पीछे लगाओ जेसीबी ने ऐसा जेसीबी बनाया कि जो अपनी परली होती है राइस ट्रॉप यह इससे बायो सी एंजी और बायो एलेंजी त्यार होता है और मेरा ट्रैक्टर खुद का यह सी एंजी पर चलता है और अभी वह उसके कारण किसान एक लाख रुपे साल के अ तो मैं तो आज मुझे खुशी हुई कि जितना इलेक्ट्रिक, इतनल, मेथनल, बायो डीजल, बायो सी एंजी, बायो एलेंजी, इलेक्ट्रिक और ग्रीन हड्रोजन, मैं पीछे पढ़ा हूं इसके और मैं एक दिन यह दिन देखना चाहता हूं कि हमारे देश का च्छेटर के बीलाब तेर, वह प्रोदूशन के करण्ट दे रहे, वह प्रोदूशन के करन्ट थे रहे, वह प्रोदूशन खतम और देश को मुक्ति मिलेगी, उसमें आपने आज यह वेहिकल का यह भारत के नामसे इसका लांचिन की है, मैं आपको बहुत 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 और निश्चेत रुप से बगवान आपके इस ओक पकर्म में आपको शुबका मैना राश्चिरवाद दे, यही प्रहाथरना करता हूं, नमस्कार। कि अबचार रता हुचेत राश्चेत